कि अमान पाएं आप बिलकुल पाएं आला आपको जन्रेगी दे एक जो है हमें वेगन बड़ी जो है वो ट्रक चाहिए जो सामान आए सामान ले जाए दावतों शावतों में तेरा सो सी सी की हाई कोड के जर्शावान बुकाड़ी दे ती अभ दिमांड आईए 18お願いします कि दे दो ठीके सर उसके बाद आएक कि अवी सेशन जर्शावान को टोईटा करोला दे दो और एडियों सेशन जर्शावान को जो है कल्टर्स दे दे सेंट्र जेल कराची दे दो दे दो जहां जी दे दो वाजिके भी कहा जाएंगे और इस्टेट गेस्ट हाउस दे दो 2009 मॉडल से उपर जो भी 1600 सिसी इंजिन गाड़ी है उसकी जो कैपिसिट ये इरली जो एकसाइस टेक्स जो लेती है जो 2000 पता नहीं 4000 अगर इसको 8000-10000 किया जाएंगे तो कोई मसला नहीं है वो भी आवाम के लिए ही पेसे आएंगे जब इदर बोलके खड़े हो के बोलते हैं कि आवाम के साथ वो रहा है वो रहा है तो यार दोन अपनी जेद में से कुछ निकालों अपनी जेद में भी हलकी कर दो नहीं अगर टेस्ट को इसमें देदो वो हो है जब ये एंटियन नमबर में आपका नाइसी नमबर आ जाएगा तो फिर चागिर्दार भी नज़र आजएगा हम जिसा ये सुपर कॉलर भी नज़र आजएगा जो सीधी उंग्लियों से नहीं निकल सकता था अब ये यूँ टेरी निकलेगा हमारे जो मकार दुश्मन हैं इंडिया उनके हाँ इस वक्त ओसतन आमदनी सालाना एक लाग पाकिस्तानी रुपए के करीब है वो जिस एंजिन में और जिस पेट्रल पे चल रहे हैं उस काफी आठ फीसद से बढ़ते हैं वो सालाना उनकी मईशत वो अगर ऐसी चलते रहे तो 2030 तक उनकी ओसतन आमदन फी फर्द साड़े सतरा लाख रुपए पाकिस्तानी आज के हो जाएगी इसका यह मतलब नहीं है हर इंडियन खुशाल हो जाएगा इसका मतलब यह है कि उनका उपर का तबका है वो काफी अमीर हो जाएगा बात फिर यह की जाती है कि मकार दुश्मन जिसके खिलाफ 10,000 कवाने में 27,000 हम उसको उससे बचने में लगा देते हैं अगर थोड़ी सी दोस्ती सही जो इस वाद 2.5 फीसाद हमारी ट्रेड होती है मकार दुश्मन से वो अगर थोड़ी सी बढ़ जाती तो पाकिस्तान का हाल भी काफी बेतर हो जाता लेकिन इस सब कुछ की बात से पहले टैक्स की बात कर लेते हैं टैक्सेशन जो मैं कहता हूँ के जी अमीर की जेप काटे हैं काटे नहीं तो कमसकम तोल लें कितनी है ताके पता चल जा रहा है जितना जा रहा है कितना हम ले सकते हैं अब दुबै से पैसे आते पैसे आते वे पूछ लें किो आए, दुबै पैसे जाते वे पूछ लें कियों गए, कैनदा जाते वे, अफ्क उच करोड भीजे थे, चार करोड आये थे, इनका टाक्स पांच़ सब्सी यूरुए सा λामना.. अगर आते हैं तो वो एक सिस्टम में उसके थूरू आते हैं पता नहीं चलता पाकिस्तान में 60 से ज्यादा पीसद जो टैकसेशन है और इंडिरेक्ट टैकसेशन का मतलब यह वो टैकसेशन जो आप खुद जेव से निकाल देते हैं लेकिन आप बेसिकली कंजामशन की दुरा ज़रान शीज़ खरीड रहे हैं आपकी जेव से काट ली जाते हैं और इन में मसला यह कहा, खरीब जो है, उसकी भी कटती है, उसकी प्रक्तितम कीज चारी वी अब यह उसकी बी पैसे में से कट जाता है, बराबरी इसकी, इसकी दिस्क केचिमिनेशन नहीं होती, बराबरी से लिया जाता है, मतलब उसी चाहे के डब़े पे अमेर भी और किसी को टیکस नेट में लाने की जूरत नहीं है। आपको जाके किसी से पूछना थे जूरत नहीं है। कि बैटा ये BMW और आपने कहां से खरी दी और क्यों खरी दी और अगर आपने खरी दी तो मतलब अब आप, क्योंकि आपके पास इतने पैसे हैं कि आप B.M.W. चला रहे हैं तो आप इस पे थोड़ा सा टैक्स भी दें ये किसी और चीज़ पे दे दें लेकिन मतलब जाहरी बात है आप इतनी ये इस कानवर्सेशन से बचने के लिए सबकी जिए काटो उसमें जो नाइंसाफी है वो ये है इन डिरेक टैक्सेशन जो है वो एंटी पूर है वो अवाम के खिलाफ है, रिग्रेसिव है और वो मिडल क्लास और गरीब तबके को unfairly burden करती है कैसे ठीक करें? income tax को, wealth tax को क्या करें? income tax, at a minimum income tax जो है वो बढ़ना चाहिए जो सबसे ज्यादा पैसे कमाने वाले लोग है उन पर चाहे किसी तबके से हो क्योंकि ये जो debate है कि services sector में शेर वाले नहीं देते और गाओं वाले देते ये दिहात में रहने वाले जो आपके काओं के हैं तो मैं आपसे नराज हूँ तो आप tax दें और मैं शेर काओं तो आप मुझसे नराज हैं तो मैं tax दूँ प्रिंसिपल सिंपल है अगर एक level से ज्यादा आपकी हमदनी है तो आपको उस पे income tax देना चाहिए चाहिए आप कहीं भी रहते हो और कोई भी जरीया आपके हमदनी हो जो 3,3 लाग रुपए सालाना कर दिया इस budget में यह तो आप निशले लेवल की बात कर रहे ना यह पूछें के जो महीने में 5 लाग रुपए कमा रहे हैं तोप 1 फीसद उन में से tax कितना दे रहे हैं और कौन-कौन दे रहा है क्योंकि जो टॉप 1% है पाकिसान की population का वो बनता है 1.8 मिलियन और आपकी इस वक्त टोटल taxpayers जो हैं मिला मिलू के वो 2.5 मिलियन से कम है जो असली में tax देते हैं वो 17 लाग हैं उनमें से 2.5 मिलियन रेजिस्टर्ड हैं 17 लाग इससे जादा तो हमारे 5 लाग रुपे महाना कमाने वाले तो यह मतलब यह simple बात है ना कि obviously और उसमें सिर्फ उपर वाले तबके के नहीं है जो लोग 50,000 रुपे महीना कमा रहे हैं वो सब tax दे रहे हैं और वो अपनी salary पे दे रहे हैं तो बजाए इसके कि सिर्फ जो salary कमाते हैं वो tax दें जो business चलाते हैं उनको भी tax देना चाहिए जो हल चलाते हैं और उससे बहुत जारे पैसे कमाते हैं उनको भी tax देना चाहिए जो भी एक level से ज्यादा पैसे कमाता है किसी भी sector में formal या informal उसको कमसकम income tax देना चाहिए इस से ज्यादा अच्छी ये चीज़ होगी कि बजाए आप income tax ये sales tax के एक अच्छी welfare society में सिर्फ एक तरह का tax होना चाहिए और वो होना चाहिए wealth tax जो लोग पैसे जमा करके असासे खरीदते हैं उनके उपर ये tax लागू होना चाहिए बाकी आप कमाएं और खाएं और जितना कमाएंगे और खर्च करेंगे consumption से economies चलती है तो आपको consumption को encourage करने के लिए ना consumption को tax करना चाहिए और ना income को लेकिन wealth को आप ज़रू tax करें कि जो आप जमा कर रहें उसमें से चोटा सा हिस्सा आप रियासत को देते रहें ताकि रियासत वो एहम चीज़ें करती रहें लेकिन इसमें फिर एक problem आजाती है ना wealth को अगर आप tax करेंगे तो basically एक regressive tax होगा एक retrospective tax होगा क्योंकि जिस दिन आपने decide कि जी wealth को tax करेंगे वो जिसकी wealth है उसने income tax भी देता आया है चाहिए उसने दिया या नहीं दिया है it has already been subject to income tax wealth को भी tax करें income को भी tax करें तो वो ज़रा जादा fair हो जाता है सिर्फ wealth को tax करें और एक और वज़ा भी आजाती है आप मुझे बताएंगे कि जी हम ये करने जा रहे हैं तो मैं सारे पैसे ट्रांसवर कर देता पाकिस्तान के बाहर और पर मैं कहते हैं तो ये wealth tax को आप लगाएंगे लेकिन इन पे भी मतलब देखें थोड़े बहुत capital controls हुए है अब जारी बाते जो IFIs है वो उसको पसंद नहीं करती है क्योंकि वो obviously globally mobile होना चाहिए capital B, labor B लेकिन हमारा labor तो globally mobile नहीं है तो why should our capital be globally mobile है हुए हमारा पस 20 second रहे हैं मुझे वो इस simplistic सवाल का जवाब अगर आप महीने में 10,000 रुपे कमाते तो आप 2700 रुपे चौकीदारी को देते है हम तो हम तो दे रहे हैं तो ये theoretical सवाल नहीं है तो ये वाला थोड़ा हसास ह तीन हजार रुपे पुराने करदे वाफिश कहने वे रहते हैं लेकिन realistic बात ये कि एक मुश्किल आप neighborhood में रहते हैं आप ऐसी खिते में रहते हैं जहां पर आपको चौकीदारी पे खर्च करना ज़रूरी है दो सवाला आते हैं एक ये कि अगर आप उस खिते में रहते हैं तो क्या आपको मैनत नहीं करनी चाहिए कि उस खिते को अच्छा करें जिस neighborhood में आप रहते हैं वहाँ अगर बहुत सारे बदमाश हैं डाकू हैं तो आप पुलीस वाले को फोन करें आप थोड़ा paint shint चुना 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 लगा हैं नहीं पुलीस वाले United Nations हैं पुलीस वाल world system है हमारे पास UN resolutions है कश्मीर पे हम मतलब देखें इन चीजों का एक system में चलना जो है वो मतलब असान था हमने वो path नहीं चूज किया हम लडाई के उसमें रहें और उसमें हमने मतलब हम गोड़ डालते मतलब गोड़ डालते रहें लेकिन वो अभी तक मिठास का कोई अंसर अगर पाकिस्तान एक आदमी होता दस हजार रुपए महीना अगर कमाता उसमें से 27 जो चौकीदारी को देता और तीन हजार रुपए अपने पुराने कर्द वापिस करने में देता और फिर अपने जो उसके शौक थे उनको पालने में एक अलग तीन हजार रुपए जो है वो उसके अंदर खर्च कर देता रहता उसके पास खर्च करने के लिए अपने बच्चों पे अपनी खाने पे अपनी सेहत पे अपनी तालीम पर कपड़ों पे 2000 आउट अफ 10,000 आप देख रहते हैं स्यासत मना है अपनी राय से मैं अगा कीजिए smh.nbc.pakistan.com Thank you very much for watching. मैं और कि ए अपनी खिंद कीजिएша नविए मैं कीजिए मताई मैं अपनी सेहत अपनी षब मार्ट को मैं अपन के सकते हैं सेहता हैं इंड़ हैं